अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, क्या हाल है? उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आज हम डिस्कस करेंगे 1429 कोड की जो असाइनमेंट नंबर 2 ऑटमन 2023 और उसका क्वेश्चन नंबर 3 और क्वेश्चन नंबर 3 का b part हम डिस्कस करेंगे। बाकी जो क्वेश्चन है ना वो हमने डिस्कस कर लिए हैं, ठीक है। इसका जो पहला, दूसरा, तीसरा क्वेश्चन जो ना, तीसरे का b part आज हम डिस्कस कर रहे हैं। इससे बाकी जो पहले वाले क्वेश्चन है वो हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिए हैं, ठीक है। तो आप सर्च करेंगे यूट्यूब पे तो आपको मिल जाएंगे। अच्छा, इसका जो b part है इसमें दिया हुआ है the population of a rare species of wildlife is declining, the function P equal to 75,000 e की power minus zero point zero two five T. ये हमारे पास फंक्शन दिया हुआ है, ठीक है। इस फंक्शन के अकॉर्डिंग हमने क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो क्वेश्चन क्या है? Estimate the population of P. P से मुराद यहाँ पे हमारे पास पॉपुलेशन है of this species as a function of time. यहाँ पे याद रखना जो हमारे पास फंक्शन है वो टाइम है, यहाँ पे टी जो ना वो हमारे पास एक फंक्शन ऑफ टाइम है, ठीक है, याद रखना। मेजर इन ईयर मतलब कि जो टाइम है वो हमने मेजर करना है ईयर्स में, सालों में, याद रखना है। सिंस 1980। अब इसको अपने समझना है कि वो क्या कह रहा है। वो ये कह रहा है कि ये जो फंक्शन हमारे पास आया है, ठीक है, ये कब मेजर किया गया था? इसको मेजर किया गया था 1980 में। और इसकी जो ये जो टाइम टी है, ये जो टी लिखा हुआ है, ये टी मेजर करता है सालों को, याद रखना है, सालों को मेजर करता है। टी की वैल्यू जो ना वो वन होगी, 1 ईयर, 2 ईयर, 3 ईयर, इस तरह से होगा, ठीक है। तो वो वैल्यू हमने यहाँ पे पी की वैल्यू हमने निकालनी है, पॉपुलेशन निकालनी है। कैसे? पहला क्वेश्चन हमारे पास वो कहता है कि what is the population, population आपने निकालनी है expected to equal in the year of 1996। 1996 में जो है ना इसकी पॉपुलेशन क्या होगी, ये हमने पहला क्वेश्चन इसका निकालना है, ठीक है। तो इसका हम यहाँ पे आंसर निकालते हैं, कोई मुश्किल नहीं है, बहुत ही आसान है। हम यहाँ पे जाएंगे, ये हमारे पास क्वेश्चन इसका सोल्यूशन मौजूद है। ये हमारे पास फंक्शन है, इस फंक्शन को मैंने यहाँ पे लिख लिया। इसका पहला जो पार्ट है उसमें दिया हुआ what is the population of expected to equal in the year of 1996। अब यहाँ पे ये फंक्शन आ गया हमारे पास p equal to 75,000 e की power minus zero point zero two five T. अब यहाँ पे टी जो ना वो टाइम है जो कि ईयर्स में है, सिंस 1980 में, 1980 में ये हमारे पास दिया हुआ है। अब हमने निकालनी है population, to find the population in the year 1996, 1996 में अगर हमने इसकी पॉपुलेशन निकालनी है तो हम क्या करेंगे, पहले हम टी निकालेंगे, टी निकालेंगे। टी कैसे निकालेंगे, ये 1996 है और 1980, मतलब कि यहाँ पे जो पॉपुलेशन हमने काउंट की हुई है, ये जो फंक्शन हमारे पास मौजूद है ये 1980 से स्टार्ट होता है।
अब हमने निकालनी है 1996 में, तो कितने साल गुजर गए वो हमने निकालने हैं। मतलब कि 1996 में से 1980 निकालेंगे तो हमारे पास 16 साल बच जाएंगे। मतलब कि 16 साल बाद हमने पॉपुलेशन निकालनी है, वो कितनी होगी। तो सिंपल सा काम है कि हम यहाँ पे टी की जगह पे वैल्यू पुट करेंगे 16, 16 जो है ना टी की जगह पे हम यहाँ पे 16 पुट कर देंगे, दर्ज कर देंगे, तो हमारा ये आंसर आ जाएगा। अब आपने करना यह है कि अगर आप लोगों को कैलकुलेशन नहीं आती, आप लोगों को इस चीज़ का नहीं पता, आप अपने अपने कैलकुलेटर ले लें, क्योंकि कैलकुलेटर आप लोगों को इजाजत है ले जाने की, तो आप ले जा सकते हैं। तो आप अपने अपने कैलकुलेटर अपने पास रखें, साइंटिफिक कैलकुलेटर ले लें और वहां पे आप ये वैल्यूज पुट करेंगे, इजीली आप इसको कैलकुलेट कर सकेंगे, ठीक है। तो अब तो अब आप लोगों ने क्या करना है, यहाँ पे ये t इक्वल टू सिक्सटीन है, ये यहाँ पे t की जगह पे आपने वो 16 पुट कर देना है, सिंपल ये काम है। अब 16 को इन, इन दोनों को आप मल्टीप्लाई करेंगे ना तो हमारे पास ये आंसर आएगा zero point zero four, zero point four, zero point four आ जाएगा। अब यहाँ पे आपने क्या करना है, e की पावर ऑफ माइनस जीरो पॉइंट फोर इसकी वैल्यू निकालनी है आप कैलकुलेटर की मदद से। कैलकुलेटर के ऊपर ई वाला बटन दिया होता है, वो आपने प्रेस करना है और उसके ऊपर जो पावर आएगी वो आपने लिख लेनी है माइनस जीरो पॉइंट फोर। अब इसको e की पावर माइनस जीरो पॉइंट फोर लेंगे तो वो हमारे पास आंसर ये वाला आ जाएगा, ठीक है। अब इनको आपने 75,000 से मल्टीप्लाई करना है, जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास ये आंसर आ जाएगा 50,274। ये हमारे पास आंसर आ जाएगा। पहला हमारे पास ये आंसर आ चुका है, फर्स्ट पार्ट हमारे पास ये आ चुका है। अब इसके बाद हमने सेकंड पार्ट इसका करना है। अब सेकंड पार्ट क्या है वो भी हम यहाँ पे देख लेते हैं। सेकंड पार्ट में वो ये कहता है कि determine the general expression, expression हमने जनरल एक्सप्रेशन निकालनी है simple for the instantaneous rate of change. यहाँ पे वो कहता है rate of change, instantaneous rate of change in the population. इसका मतलब क्या है, इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ चेंज का मतलब ये है कि आपने इसका फर्स्ट डेरिवेटिव लेना है with respect to time. Instantaneous rate of change, change हमने लेकर आनी है तो वो हम डेरिवेटिव के जरिए निकालते हैं। किसी भी फंक्शन में जो चेंज है वो हम डेरिवेटिव के जरिए निकालते हैं, तो इसका हम फर्स्ट डेरिवेटिव लेंगे, और जो कि सिंपल है, मुश्किल नहीं है, सिंपल, ठीक है। आपने फर्स्ट डेरिवेटिव लेना है तो डी एफ डी पी, ये पी दिया हुआ तो D P over D T, ये टी क्यों आया, क्योंकि यहाँ पे ये फंक्शन हमारा टी के तौर पे है, यहाँ पे हमारा फंक्शन जो है ना वो टी है, टी के तौर पे काम करता है। तो यहाँ पे आपने डी टी लिखना नीचे, उसके बाद 75,000, ठीक है, उसके बाद ये minus zero point zero two five, ये कैसे आया, ये जो हमारे पास ये पावर है, ये पावर पहले आ जाएगी, पावर पहले आ जाएगी। ये पावर में से हम क्या करेंगे, अगेन मैं इस, इसको रिपीट करूंगा। देखिए हमारे पास होता क्या है, 75,000 ये कांस्टेंट है, ये हमारे पास वैसे का वैसे आ जाएगा। उसके बाद हमारे पास ये होता है कि, अ, ये जो हमारे पास है ना e की power minus zero point zero two five T, ये एक दफा वैसे ही आ जाएगा। फिर उसके बाद जो ऊपर वाली वैल्यू है इसका डेरिवेटिव लेना है, minus zero point zero two five and T, इसका हमने डेरिवेटिव लेना है। जब इसका हम डेरिवेटिव लेंगे तो ये हमारे पास आएगा minus zero point zero two five, ये कांस्टेंट है, ये हमारा वैल्यू, ये कांस्टेंट है, ये वैसे आएगी, उसके साथ जो टी है, टी का डेरिवेटिव हमारे पास ये वन आ जाएगा। जब हम इनको मल्टीप्लाई करेंगे 0.025 को 1 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास ये 0.025 आएगा। कुछ इस तरीके से ये किया हुआ है, आप लोगों ने इसको भूलना नहीं है कि पहले जब हम डेरिवेटिव लेंगे ना, ये e की power of minus zero point zero two five T का, तो ये वैसे ही आएगा zero point zero two five T e की पावर। फिर उसके बाद आपने ये जो पावर दी हुई है ना, इस पावर का डेरिवेटिव लेना है, तो जो कि हमारे पास ये आया है minus zero point zero two five. इस चीज का आप लोगों ने क्या करना है, सिंपल इसका आपने डेरिवेटिव लेना है, ठीक है। डेरिवेटिव लेकर जो ना आपने इसका सिर्फ ये आंसर लिख लेना है। उसके बाद क्या करना है, उसके बाद आप लोगों ने क्या करना है, इसका थर्ड पार्ट है, उसमें देखना है rate of decline in the year of 1996। Rate of decline हमने निकालना है, तो कोई मुश्किल नहीं है, रेट ऑफ डिक्लाइन आप इजीली निकाल सकेंगे। कैसे करना है, सिंपल यही हमारे पास ये फंक्शन होगा, ये हमारे पास फर्स्ट डेरिवेटिव होगा। इसमें आप लोगों ने क्या करना है, ये to find the rate of decline put t equal to 16 in the first derivative. आपने सिंपल जो ना वो, अ, 16 पुट करना है। कहाँ पे, ये जो फर्स्ट डेरिवेटिव हमने लिया था, इस फर्स्ट डेरिवेटिव में आपने टी की वैल्यू पुट करनी है, जो कि हमारे पास 16 है। 1996 में ये निकालना है हमने रेट ऑफ डिक्लाइन, 1996 में निकालना है, तो वो हम कैसे निकालेंगे, ये फर्स्ट डेरिवेटिव में हमने टी की वैल्यू जो ना वो 16 पुट कर देनी है, जो कि हमने ऊपर ऑलरेडी निकाली थी, टी की वैल्यू हमने 16 निकाली थी। तो वो सिंपल हम क्या करेंगे, टी की जगह पे 16 पुट कर देंगे और इनको हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास 0.4 आ जाएगा, ठीक है, सिंपल। अब उसके बाद आपने क्या करना है, उसके बाद ये हमारे पास इसको सॉल्व किया तो हमारे पास ये आ जाएगा। इसको आपने 75,000 से मल्टीप्लाई करना है और इनको इससे मल्टीप्लाई करना है, तीनों को मल्टीप्लाई करना है। तो जब हम तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास ये आंसर आएगा minus one, one thousand two hundred fifty six point seven, ये हमारे पास आ जाएगा डिक्लाइन रेट। याद रखना है ये हमारे पास क्या है, डिक्लाइन रेट है। उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो आप लोगों को समझ में आ गई होगी। अगर आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आए, क्वेश्चन की समझ आए, तो आपने सिंपल सा छोटा सा काम करना है कि अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है और बेल नोटिफिकेशन को भी लाजमी ऑन करना है ताकि आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और इस तरह से एजुकेशनल, अ, से रिलेटेड जितनी भी इन्फॉर्मेशन है वो आपको इंशाल्लाह मिलती रहेंगी इसी चैनल पे, इसलिए आपने चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लेना है और वीडियो को लाइक कर देना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।